Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग की पढ़ाई बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी और जितना भी कंटेंट्स हमने टेलीग्राम के ऊपर अभी फिलहाल में ही अपलोड करके रखा हुआ है उसको जाके जरूर से देखना। इसके लिए मैं बार बार बोलता हूं कि टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको दो तरीका है, एक तो लिंक DESCRIPTION में दिया हुआ है, या तो आप सिंपली क्या करोगे, टेलीग्राम पे जाके JR Tutorials type करो, सर्च करो, आपको जहां पे भी 38,000 वाले सब्सक्राइबर्स दिखेंगे JR Tutorials पे, मैं बात कर रहा हूं टेलीग्राम पे, तो उसको ज्वाइन करना, वो हमारा ओरिजिनल चैनल है। बाकी बहुत सारे लोगों ने फेक चैनल भी क्रिएट किया है JR Tutorial के नाम का टेलीग्राम के ऊपर, तो उसको ज्वाइन करोगे तो उसमें कई सारे वीडियोस के लिंक मैंने शेयर किए, जिसमें most important short notes, most important true और false, most important give reasons, history और पॉलिटिकल साइंस, दोनों सब्जेक्ट्स के हमने डाल रखे हैं, तो आप देख सकते हो। इसके अलावा हमारा जो यूट्यूब का कम्युनिटी सेक्शन है JR Tutorial का, उसमें भी आप जाके देखोगे तो मैंने अलग-अलग वीडियोस के लिंक जो है वो शेयर किए हुए हैं, तो आप जाके जरूर से चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो आपको बहुत यूजफुल हो जाएगा। साथ ही में इंस्टाग्राम पे आप ज्वाइन हो सकते हो, फॉलो कर लेना मुझे, कुछ डाउट्स या फिर कुछ भी आपको मुझे पूछना है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। तो आज क्या लेकर आया हूं, जैसे कि आप जानते हो कि इसके पहले एक और वीडियो मैंने अपलोड किया था जिसमें मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज यानी जो चूज द करेक्ट ऑप्शंस होता है और साथ ही में जो find the wrong pairs and rewrite it वैसे वाले क्वेश्चंस, ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन के वीडियो डाले थे, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग प्लस बहुत इंपॉर्टेंट था, तो उसको जरूर से देख लेना और अपने दोस्तों को शेयर कर देना। साथ ही में आज मैं एक और वीडियो लेकर आया हूं जिसमें हम बात करेंगे कि टेंथ स्टैंडर्ड हिस्ट्री का जितने भी इंपॉर्टेंट मुझे लग रहे हैं फ्लो चार्ट से, कंसेप्ट चार्ट से, जो हमने इसके पहले वीडियोस में नहीं बनाए थे, जो नए वाले चीजें हैं वो हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो फटाफट से आप लोग तैयार हो जाओ और कुर्सी की पेटी एकदम टाइटली बांध लो, क्योंकि लगभग 10-12 जितने भी concept chart, important flow chart से, कंसेप्ट मैप्स है, वो सभी चीज हम लोग देखने वाले हैं। तो क्या आप लोग तैयार हो? फटाफट से देख लेना, छोटा वीडियो होगा लेकिन बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगा, ठीक है। लेकिन एक प्रॉमिस करो, वीडियो देखने के बाद अपने दोस्तों को जरूर से शेयर कर दोगे, ठीक है। शुरुआत करते हैं, चलिए, ठीक है। क्या है हमारे पास क्वेश्चंस? तो हमारे पास एक प्रेजेंटेशन है जिसमें हम लोग चीजों को डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये जो स्क्रीन है उसको वो आप अच्छे से देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो हमने एक पीपीटी टाइप बनाया हुआ है जिसमें हम बाकी चीजें जो है वो आप लोग को बताने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहां पे आपको इसको सॉल्व करके बताएंगे कि समझ लो ये क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन कैसा पूछता है। नॉर्मली आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा complete the concept chart. Question कैसा आएगा? कंप्लीट the concept chart, ऐसा कुछ क्वेश्चन आएगा, चार्ट पूछेगा या फिर कंप्लीट द कंसेप्ट मैप पूछेगा या फिर आउटलाइन के बेस पे भी क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं। तो समझ लो कि ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसको आप कैसे सॉल्व करोगे? तो सबसे पहले यहां पे आपको देखना पड़ेगा कि ये दिया क्या है, क्या बोल रहा है, different forms of popular folk theatre in Maharashtra. हमारे महाराष्ट्र में जो फोल्क थिएटर होते हैं वो कौन कौन से डिफरेंट फॉर्म्स के होते हैं। तो यहाँ पे तीन चार चीजें लिख के दी हुई, जैसे कि ललित दिया हुआ है, ललित एक फोल्क थिएटर है, वैसे दशावतार थिएटर होता है, वैसे ही एक पावड़ा होता है, ठीक है। तो ये तीन चार चीज हमें दे के रखी है, लेकिन और एक दो तीन चार और चार ऑप्शंस खाली जगह है, मतलब यहां पे हमको अपना जो आंसर है वो लिखना है, यानी कि और कौन कौन से डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पॉपुलर क्या होते हैं, फोल्क थिएटर होते हैं। तो आपने एक सुना होगा पपेट्री, ठीक है। पपेट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा फेमस फोल्क थिएटर होता है महाराष्ट्र में, जिसमें वो पुतला होता है, पुतले को ऐसे रस्सी बांध के पपेट बोलते हैं ना, पपेट का नाच, तो पपेट्री कराया जाता है। That is also very different forms of ये होता है हमारे महाराष्ट्र में। फिर एक भजन होता है, भजन तो आप जानते ही होंगे, ये भी महाराष्ट्र में बहुत ज्यादा फेमस है, तो भजन होता है। भजन के अलावा अगर मैं बात करूं कीर्तन, ये भी बहुत फेमस है हमारे महाराष्ट्र में, तो कीर्तन होता है। और कीर्तन के अलावा भी और बहुत सारी चीजें हैं, जैसे भरुड़ होता है। और भी अगर आपको कोई पूछता है तो इसके अलावा आप तमाशा लिख सकते हो। तो ये सभी चीज आप लोग लिख सकते हो अगर आपको इस प्रकार का फ्लो चार्ट या फिर जो कंसेप्ट मैप बोलो, कंसेप्ट चार्ट बोलो, अगर पूछता है तो definitely you can write the answer. तो आपको इंडिविजुअल तरीके से याद रखना है, मतलब इसको आप लोग ना एज ए फ्लो चार्ट याद मत करो, इसको आप एज ए क्वेश्चन आंसर याद करो कि अगर आपको कोई पूछता है कि what are the different forms of popular folk theatre in Maharashtra, तो आपके दिमाग में छह सात जो नाम है ना वो याद होने चाहिए। क्योंकि अगर आपको इस तरीके से याद कर लोगे ना आप लोग, तो चाहे आप किसी भी तरीके से ये क्वेश्चन को पूछ दे, जरूरी नहीं है ना कि ये फ्लो चार्ट में पूछा है तो फ्लो चार्ट में ही पूछेगा, हो सकता है आपको क्वेश्चन आंसर्स में पूछ ले, हो सकता है फिल इन the blanks में कुछ चीजें पूछ ले। तो आपको ये सब चीजें लर्न करके रखनी है कि ललित, भजन, दशावतार थिएटर, कीर्तन, भरूड़, तमाशा, पावड़ा, पपेट्री, ये सभी क्या है, ये एक टाइप का different forms of popular folk theatre है हमारे महाराष्ट्र में। तो इसको आप लर्न कर लो, और मैं लिखने के बाद इसको इरेज कर दूंगा, तो आप लोग फटाफट से स्क्रीनशॉट लेते जाना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप लोग, ठीक है। अब मैं चलूंगा हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, that is the timeline वाला क्वेश्चन। इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये क्वेश्चन जो है ये एक टाइमलाइन का क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन कैसा आता है कि कंप्लीट द टाइमलाइन, ठीक है, कंप्लीट द टाइमलाइन. तो ये टाइमलाइन वाला क्वेश्चन है या फिर कंप्लीट द फ्लो चार्ट, ऐसा कुछ क्वेश्चन आएगा। तो इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं सॉल्व। तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है कि ये है क्या। सबसे पहले तो सबसे पहले आपको दिख रहा है यहाँ पे कुछ बॉक्सेस ऊपर बनाए हुए हैं और एरो है बीच में और कुछ बॉक्सेस नीचे बनाए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो एक डेट लिखा हुआ है 15 सितंबर 1959 में क्या हुआ था वो यहाँ पे लिखना है, लेकिन मुझे तो कोई आइडिया ही नहीं कि क्या हुआ था, तो उसके आगे मैं बढ़ूंगा कि मुंबई दूरदर्शन वाज स्टार्टेड। तो ये पूछा है कि कौन सा ऐसा डेट था जिसमें मुंबई दूरदर्शन स्टार्ट हुआ था। मतलब कहीं ना कहीं हमको एक समझ में आ रहा है कि ये जो टाइमलाइन है ये कहीं ना कहीं टीवी, दूरदर्शन और इसके रिलेटेड होगा। तो हमारा दिमाग तुरंत क्लिक करेगा कि हमारा जो चैप्टर था, ठीक है, उसमें जो टीवी वाला जो मास एंड हिस्ट्री वाला जो चैप्टर था ना, इसी में लगभग ये चैप्टर के और ये कंटेंट के बारे में बताया था। तो इसको आपको रिवाइज करना है। क्या है, मुंबई दूरदर्शन कब स्टार्ट हुआ था, तो मैं आपको बता दूं कि मुंबई दूरदर्शन लगभग फर्स्ट मई 1972 में स्टार्ट हुआ था, फर्स्ट ऑफ मई 1972 में स्टार्ट हुआ। तो जो ये इससे मुझे क्या मिल गया, एक आइडिया मिल गया कि यार मुंबई दूरदर्शन जो स्टार्ट हुआ था फर्स्ट मई 1972 में हुआ था। तो हमें जो फिफ्टींथ सितंबर 1959 लिखा ये क्या है, तो ये एक्चुअल में एक ऐसा डेट है जिसमें पब्लिक ब्रॉडकास्टर दूरदर्शन स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना, पब्लिक ब्रॉडकास्टर, पब्लिक ब्रॉडकास्टर दूरदर्शन, क्या नाम था उसका, दूरदर्शन जो है वो स्टार्ट हुआ था। याद रखना कौन सा डेट, डेट याद रखोगे, फिफ्टींथ सितंबर 1959 में आपका पब्लिक ब्रॉडकास्टर दूरदर्शन जो है वो स्टार्ट हुआ था। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक। उस, उसके बाद मुंबई दूरदर्शन कब स्टार्ट हुआ था? फर्स्ट में 1972 में। फिर एक डेट आया 15 अगस्त 1982, तो 15 अगस्त 1982 में दोस्तों कलर टेलीविजन, कलर टेलीविजन पहली बार लाया गया था। तो colour television introduce, colour television introduce मतलब पहली बार कलर टेलीविजन को इंट्रोड्यूस किया गया था। मतलब जो 1982 में जो लोग होंगे ना उस टाइम पे, मतलब हमारे फादर लोग का जमाना, मतलब मेरे फादर का जमाना, आप लोग के फादर तो शायद यंग रहे होंगे, मेरे फादर भी लगभग यंग रहे होंगे उस टाइम पे। मतलब उस जमाने में पहली बार कलर टीवी आया होगा तो लोगों ने पहली बार कलर देखा होगा कि यार लाइफ में कलर भी होती है। नहीं तो नॉर्मली हम लोग कलर ब्लैक एंड व्हाइट ही देखते थे ना पुराने जमाने में। तो ये कलर टेलीविजन इंट्रोड्यूस किया था कब? फिफ्टींथ अगस्त 1982 में। और एक लास्ट है क्या, private channels were granted right to telecast. मतलब पहले के जमाने में क्या होता था ना, सिर्फ नेशनल चैनल्स होते थे। एक तो डीडी वन था दूरदर्शन, ठीक है, नेशनल, ठीक है, और एक था समथिंग मेट्रो समथिंग ऐसे कुछ नाम मुझे याद है। तो ना सिर्फ गवर्नमेंट के चैनल्स होते थे, मतलब कोई प्राइवेट चैनल नहीं होता था। लेकिन आज के डेट में आप देखोगे कितने सारे प्राइवेट चैनल है। आप स्टार स्पोर्ट्स देखते हो ना क्रिकेट, जिसमें वो एक प्राइवेट चैनल है। आप, आप सीरियल देखते हो, आपकी मम्मी लोग सीरियल देखते हैं ना, वो सोनी टीवी पे, जी टीवी पे, ये सब क्या है, एक प्राइवेट चैनल है, मतलब उसके कोई मालिक है प्राइवेट पर्सन। तो मतलब प्राइवेट चैनल को कब राइट्स मिला था, तो ये मिला था 1991 में। 1991 में पहली बार राइट्स मिला था कि प्राइवेट चैनल्स भी है वो टीवी पे चलाए जा सकते हैं। तो ये था एक टाइमलाइन, ये जरूर से आ सकता है, तो इसको जरूर से आप फोटो खींच के रख सकते हो, मतलब स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट था, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, चलो नेक्स्ट अगर जाएंगे हम लोग अगले पे जाएंगे, जो कि हम लोग का एक और बेहतरीन क्वेश्चन जो कि है कंप्लीट द कंसेप्ट मैप, ठीक है। आप देख पा रहे हो ये भी एक कंप्लीट द कंसेप्ट मैप है। इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, टाइप्स ऑफ टूरिज्म। अब there are so many types of tourism हमने आपको पढ़ाया हुआ है। जब आपने ये आ, बोलते हैं ना टूरिज्म एंड हिस्ट्री वाला चैप्टर है, तो टूरिज्म जो थे वो कई सारे टाइप की थी। एक तो आपका याद होगा कि आपको एक लोकल टूरिज्म था, ठीक है। लोकल टूरिज्म मतलब सिर्फ लोकल में अगर आप घूम रहे हो, जैसे कि समझ लो आप मुंबई में ही रहते हो और पूरा मुंबई घूम रहे हो, तो वो आपका टूरिज्म तो हुआ, क्योंकि आप घूम रहे हो तो टूरिस्ट तो हो आप लोग, टूरिज्म कर रहे हो, लेकिन आप लोकल में घूम रहे हो तो लोकल टूरिज्म। इसके अलावा ज्योग्राफिकल टूरिज्म, ज्योग्राफिक टूरिज्म होता है। एक और होता है दोस्तों जो यहाँ पे शायद नहीं, हाँ हिस्टोरिकल टूरिज्म लिखा है मैंने, हिस्टोरिकल है, ज्योग्राफिकल है लिखा हुआ है, हेल्थ भी लिखा हुआ है, कल्चरल भी लिखा रहा है। लेकिन इसके अलावा और कौन कौन सा होता है, अगर जैसे लोकल में आप घूम रहे हो वैसे बाहर के देश में घूमोगे तो इंटरनेशनल हो जाएगा, तो इंटरनेशनल टूरिज्म, इंटरनेशनल टूरिज्म ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टूरिज्म है, ठीक है ना, इंटरनेशनल टूरिज्म। इसके अलावा और कौन सा टूरिज्म हो सकता है बताओ। अब कुछ कुछ लोग जो है आज के डेट में ना खेती को घुमाने लेके जाते हैं, मतलब कुछ ऐसे लोग हैं जिनको घुमाने खेत में लेके जाना होता है, तो वो जो टूरिज्म है उसका एक नया नाम रखा गया है एग्रो टूरिज्म, ठीक है ना। लोग बड़े बड़े दूर दूर से आते हैं और खेत में घूमते हैं आके और खेती सीखते हैं, खेत में कैसा अनाज पैदा होता है, कैसे चावल गेहूं उगता है, वो सब लोग आके सीखते हैं। That is nothing but the agro tourism. इसके अलावा हेल्थ टूरिज्म होता है, ठीक है ना, ये भी होता है। और एक आखिरी एक और चीज मैं बता दूं जो कि होता है दोस्तों स्पोर्ट्स टूरिज्म, ठीक है। स्पोर्ट्स में क्या क्या चीजें होती है तो स्पोर्ट्स टूरिज्म होता है। तो ये there are different different types of tourism, total आठ टाइप के टूरिज्म लिखे हुए हैं, तो इसको आप लर्न भी कर लेना, क्योंकि क्वेश्चन कभी कभी जो आपका नॉर्मल क्वेश्चन आता है ना एक्सप्लेन द फॉलोइंग वाले दो मार्क्स वाला, इसमें भी पूछा जा सकता है कि what are the different types of tourism. तो इसको आप लर्न कर लो, आठ टाइप के टूरिज्म है, इसको आप लर्न करके रख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। समझ में आ गया, साइड हट गया मैं। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चलो चेकआउट करो और साथ साथ में स्क्रीनशॉट लेते जाना, आप लोग का प्रिपरेशन होता जाएगा, ठीक है। अब क्या है हमारे पास, देखो यहाँ पे ये नॉर्थ इंडिया, पहले तो ये देखो इंडियन क्लासिकल डांस फॉर्म, मतलब इंडिया में देखो अलग अलग स्टेट के हिसाब से क्लासिकल डांस फॉर्म होते हैं, कहीं पे कुछ डांस होता है, कहीं पे कुछ डांस फेमस है। तो वैसे ही डांस फॉर्म अलग अलग इंडिया के जगह पे स्टेट में कहां कहां क्या है वो हम लोग को बताना है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे जैसे कि है कथक, ठीक है। अब नॉर्थ इंडिया में ना कथक बहुत ज्यादा फेमस है, ये आपने सुना भी होगा कथक, ठीक है, कथक बोलते हैं। तो कथक नॉर्थ इंडिया में बहुत ज्यादा फेमस है। वैसे उड़ीसा की बात करूं तो उड़ीसा में एक डांस है जिसको उड़ीसी डांस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उड़ीसी डांस। तो Odissi dance is very famous in Orissa, ये भी आप याद रख सकते हो। फिर तमिलनाडु की अगर मैं बात करूं तो तमिलनाडु में एक बहुत फेमस डांस फॉर्म है जो आप लोग पहले से ही नाम सुनते आओगे, भरतनाट्यम, ठीक है। Bharatanatyam is a very famous dance form, classical dance form की बात हो रही है यहाँ पे। तो क्लासिकल डांस फॉर्म तमिलनाडु में भरतनाट्यम होता है। वैसे ही महाराष्ट्र में अगर मैं बात करूं तो महाराष्ट्र में एक डांस बहुत फेमस है, लावनी डांस, ठीक है। और भी है कई सारे, तो आप उसको अच्छे तरीके से लर्न कर लो। जहां जहां अलग अलग स्टेट्स में कौन कौन से टाइप के डांस फॉर्म होते हैं इसको आप एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना और इसको भी आप लर्न कर सकते हो, ठीक है। तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ जाते हैं हम लोग, ठीक है। हो गया नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। चलो फटाफट से जाएंगे हम लोग ताकि मैं कम समय में आपको चीजें प्रोवाइड कर दूं, ठीक है। ये ओमिट कर दो, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये वाला देख लेते हैं हम लोग, ये वाला क्या है, world heritage sites in Maharashtra. अब महाराष्ट्र में वर्ल्ड हेरिटेज साइट कौन कौन से है? देखो सबसे पहले तो एक दे के रखा है Elephanta caves. Elephanta caves is very famous first of all, और इसको पूरे वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल किया है। लेकिन इसके अलावा एक केव्स अगर आपको याद होगा अजंता केव्स, ठीक है ना, Ajanta caves is very famous heritage site in Maharashtra. उसके अलावा एक और है एलोरा, ठीक है ना, aloe Ellora caves, Ellora caves is also very famous. इसके अलावा और क्या क्या चीजें हैं बता दूं आप लोग को। एक है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, छत्रपति छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, ये क्या है, ये आपका रेलवे स्टेशन है, ठीक है ना, रेलवे स्टेशन है, आपको पता है ना। आप कभी सीएसटी, जिसको आज के डेट में हम लोग सीएसएमटी बोलते हैं ना, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, जो एक टाइम पे पहले सीएसटी था खाली, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस, एक टाइम पे उसको शायद वीटी बोलते थे, विक्टोरिया टर्मिनस, तो वही है। लेकिन आप उसका बिल्डिंग बाहर से देखना, ऐसा लगता है कि यार क्या बनावट है यार, क्या आर्किटेक्चर है, मतलब इतना बेहतरीन तरीके से बनाया हुआ है। कोई भी स्टेशन इतना खूबसूरत नहीं दिखता बाहर से जितना ये सीएसएमटी दिखता है। तो ये भी एक वर्ल्ड हेरिटेज, मतलब not world, मतलब वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में महाराष्ट्र में, मतलब वर्ल्ड तो है ही, लेकिन महाराष्ट्र में वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में शामिल हुआ होता है ये छत्रपति शिवाजी महाराज का रेलवे स्टेशन टर्मिनस, ठीक है। और इसके अलावा एक और है द विक्टोरियन एंड आर्ट, ठीक है, यहां पे मैं लिख के ला रहा हूं, ठीक है, क्या है, Victorian and art deco assemble, deco, ठीक है, एंसेंबल।
ensemble of Mumbai, Mumbai में है ये, इसको भी आप लर्न कर लेना, ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ चार पांच है जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं, तो इसको आप लिख लो अच्छी तरीके से और स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। समझ में आ गया। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन, कौन सा था ये, पांचवा था I guess, तो इसको भी आप देख लियो। अभी हम लोग इसको रफ करेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जो भी मैं करा रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे इंटरनेशनल स्पोर्ट्स कंपटीशन। मुझे बताओ, ये तो क्वेश्चन बहुत नल्ला होता है, मतलब बहुत सिंपल होता है, नल्ला मतलब सिंपल। तो ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आएंगे तो आप आराम से लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। आपको पूछा क्या है, international sports competition, international level पे कौन कौन से स्पोर्ट्स होते हैं। एक यहाँ पे लिख के रखा है पैरालंपिक्स होता है, पैरालंपिक्स के अलावा ओलंपिक्स भी होता है, ठीक है। ओलंपिक्स जिसमें अलग अलग देश, पैरा, पैरालंपिक्स मतलब जो ये लोग होते हैं ना, आ, क्या बोलते हैं उसको, विकलांग टाइप के लोग होते हैं शायद, वो वाला पैरालंपिक्स होता है। एक ओलंपिक्स होता है जिसमें अलग अलग देश के अलग अलग लोग पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें मतलब वो हमारे नीरज चोपड़ा ने क्या जीता था, वो गोल्ड मेडल जीता था ना जेवेलियन थ्रो में, तो जेवेलियन थ्रो होता है, फिर रनिंग रेस होता है, स्विमिंग होता है, ऐसे कई सारे इवेंट्स होते हैं, आप जानते हो, उसको ओलंपिक्स कहते हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पे क्या होता है, वर्ल्ड कप होता है। वर्ल्ड कप किसका होता है, क्रिकेट का होता है, ठीक है। फिर इसके अलावा वर्ल्ड कप होता है फुटबॉल का भी, ठीक है, पूरे पूरे इंटरनेशनल लेवल पे होता है ना वर्ल्ड कप फुटबॉल, ठीक है। क्या होता है, वर्ल्ड कप फुटबॉल। और बता दो इसके अलावा और एक चीज बता दो, फुटबॉल हो गया, ठीक है। हाँ, एक कॉमनवेल्थ गेम भी होता है, कॉमनवेल्थ गेम जैसे ओलंपिक्स होता है ना, वैसे कॉमनवेल्थ गेम्स भी होता है। तो ऐसे अलग अलग टाइप के गेम्स होते हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे कंपटीशन के हिसाब से खेला जाता है, जिसमें अलग अलग कंट्रीज के स्पोर्ट्स पर्सन जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये सब कुछ इंटरनेशनल स्पोर्ट्स है, इसमें आपको जो भी अच्छा लगे आपके मन के हिसाब से आप लिख सकते हो, जो भी इंटरनेशनल लेवल पे होते हैं। करेक्ट है, समझ में आ गया? चलो स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, टाइप्स ऑफ एनसाइक्लोपीडिया। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है और टेक्स्ट बुक का वाला क्वेश्चन है। तो एनसाइक्लोपीडिया कौन कौन से टाइप के होते हैं, एक तो आपका डिक्शनरी होता है, ठीक है, डिक्शनरी, डिक्शनरीज बोल लो, dictionary is it type of a encyclopedia, ठीक है। इसके अलावा विश्वकोश कंप्रेहेंसिव, कंप्रेहेंसिव, ठीक है, कंप्रेहेंसिव ये भी एक आपका क्या है, एनसाइक्लोपीडिया है। इसके अलावा एनसाइक्लोपेडिक लिटरेचर, ठीक है, यहां पे ऐसा लिख दो आप, एनसाइक्लोपेडिक लिटरेचर, ठीक है, एनसाइक्लोपेडिक लिटरेचर। और इसके अलावा हमारा एनसाइक्लोपीडिया और क्या हो सकता है, that is indexes, ठीक है, I N D E X indexes. तो जैसा आपको दिया था उसके हिसाब से मैंने लिख दिया, इसको आप अच्छी तरीके से कर लेना, हो सकता है ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने आपको मिल जाए। तो ये था हमारा टाइप्स ऑफ एनसाइक्लोपीडिया का फ्लो चार्ट, इसको भी आप लर्न कर सकते हैं। कोई भी दो ही करना होता है ना, एनी टू फोर मार्क्स के लिए, तो हो सकता है आ जाए, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, that is Indian tradition included in the world intangible heritage list. Intangible और टेंजिबल ये पढ़ा होगा आपने, एक बार जरूर देख लेना चैप्टर नंबर थ्री में, ठीक है। तो ये जो इनटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट है इसमें स्टेट्स के नाम दिए हुए हैं और उसके हिसाब से आपको बताना है कि कौन सा ट्रेडिशन फॉलो होता है। जैसे केरल की अगर मैं बात करूं तो केरला में होता है कुटी अटम, ठीक है। केरल में क्या होता है, एक सेकेंड, केरल में क्या होता है, कुटियट्टम, ठीक है, जो कि एक क्या है, संस्कृत थिएटर है, ठीक है ना। कुटियट्टम जो है यहाँ पे संस्कृत थिएटर, ये लिख सकते हो आप लोग, संस्कृत थिएटर, ठीक है, केरला में कुटियट्टम, याद रखना। ये क्या है, इंडियन ट्रेडिशन है जो पूरे वर्ल्ड इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। फिर पंजाब की अगर मैं बात करूं तो पंजाब में क्या होता है, पंजाब में traditional, traditional craft of making utensil, देखो traditional, traditional craft of making utensil, बर्तन बनाने का एक ट्रेडिशन है यूटेंसिल, वो भी किससे बनाया जाता है, ब्रास से, ठीक है, जो पीतल होता है, पीतल एंड कॉपर, तांबा और पीतल के हेल्प से यूटेंसिल बनाया जाता है। ये एक इंडियन ट्रेडिशन, इंडियन परंपरा है जो कहां होती है, पंजाब में होती है, जो कि इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में शामिल है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, नेक्स्ट है यहाँ पे मणिपुर, तो मणिपुर में क्या होता है, यहाँ पे संकीर्तन, ठीक है, क्या होता है, संकीर्तन, संकीर्तना जो कि एक रिचुअल होता है। क्या है रिचुअल में, ये संकीर्तन मतलब क्या होता है, ये रिचुअल है जिसमें लोग सिंगिंग करते हैं, ठीक है ना, डांसिंग करते हैं, ऐसे कई सारे चीजें यहाँ पे की जाती है जो कि संकीर्तन के नाम से फेमस है। कहां होता है ये, मणिपुर में होता है, जो कि इंडियन ट्रेडिशन माना जाता है हमारे इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट के अकॉर्डिंगली। एंड एक आखिरी चीज पूछा है झारखंड एंड उड़ीसा में, तो झारखंड और उड़ीसा में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे होता है छऊ डांस। क्या होता है, छऊ डांस। ये एक टाइप का डांस है जो कि नॉर्थ ईस्ट ज्यादातर जो होता है ना, ईस्टर्न साइड का जो होता है, जैसे Jharkhand and Odisha is also eastern state of India, तो यहाँ पे ईस्टर्न साइड में ना छाऊ डांस करवाया जाता है, किया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडियन ट्रेडिशंस जो वर्ल्ड इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में शामिल है, तो इसका आ, मैंने करा दिया, तो इसको जरूर से देख लो और इसका फोटो ले सकते हो आप लोग, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया, स्क्रीनशॉट ले लिया। चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे। और क्या पूछा है हमारे पास, नेक्स्ट कुछ पूछा है क्या, खत्म हो गया क्या, नहीं, और एक चीज है, ठीक है, हाँ, टाइप्स ऑफ एनसाइक्लोपीडिया हो गया था हमारा, ठीक है, टाइप्स ऑफ एनसाइक्लोपीडिया हो गया था, एलिफेंटा केव्स भी हो गया था I guess, ठीक है, ये भी हो गया था, पैरालंपिक्स भी हो गया था, ठीक है, एनसाइक्लोपीडिया हो गया था, ये भी हो गया। और हाँ नेक्स्ट यहाँ पे ये भी देख लेते हैं हम लोग, ये है हमारा क्या पूछा है, देखो ध्यान से, it is also a concept chart जिसमें आपको चीजें पूछी हुई है, प्लेस बाय फेमस प्लेराइट्स, मतलब इसमें ना अलग अलग ऑथर्स के नाम है, ठीक है। अब इन्होंने क्या, कौन सा प्ले यहाँ पे प्रस्तुत किया है उसके हिसाब से लिखा गया है। तो पहला है गोविंद बल्लाल देवल, ठीक है, तो ये जो गोविंद बल्लाल देवल जो है ना, ठीक है, याद रखना, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक प्ले लिखा था जिसका नाम था मृच्छ, मृच्छ कतीला, ठीक है ना, काटिका, सॉरी मृच्छ काटिका, ठीक है, नहीं मैंने लिख के लाया हुआ है, तो मृच्छ कतिका या फिर काटिका जो भी आपको बोलना है, तो Mrichchhakatika is a based play, एक नाटक है। प्ले मतलब क्या होता है, नाटक, थिएटर जो भी है, वो किसके द्वारा लिखा गया था, मतलब कि करवाया गया था गोविंद बल्लाल देवल के द्वारा, मृच्छकटिका, याद रहेगा ये वाला चीज। नेक्स्ट है यहाँ पे श्रीपद कृष्ण कोल्हाटकर, तो श्रीपद कृष्ण कोल्हाटकर ने यहाँ पे विक्रम शशिकला का यहाँ पे नाटक करवाया था, नाटक मतलब प्ले, विक्रम शशिकला, ठीक है, ये याद रहेगा, नाम याद रखो और उसका प्ले का नाम याद रखो। गोविंद बल्लाल देवल ने मृच्छकटिका, श्रीपद कृष्ण कोलाटकर ने विक्रम शशिकला। उसके अलावा कौन है, कृष्णा जी प्रभाकर खादिलकर, तो इन्होंने क्या किया था, कृष्णा जी ने कीचक वध, क्या किया गया था, कीचक, आपको पता होगा कीचक एक महाभारत का एक कैरेक्टर है। महाभारत में जब ये द्रौपदी एंड जो बाकी पांडवस ने जो एक जगह पे रुक के अपना वेश बदला था ना, जो अज्ञातवास था, उसमें एक राजा था, उसका वाइफ का भाई था, उसका नाम था कीचक, ठीक है। तो कीचक वध करके, ठीक है ना, ये एक नाटक था कीचक वध। तो ये किसने लिखा गया था, किसने करवाया था प्ले, नाटक किसने करवाया था, कृष्णा जी प्रभाकर खादिलकर ने करवाया था, ठीक है। अब नेक्स्ट है यहाँ पे अन्ना साहेब किर्लोस्कर। तो अन्ना साहेब किर्लोस्कर का एक प्ले था जिसका नाम था नल दमयंती, याद रखना नल दमयंती। तो ये सब कुछ प्लेस है। प्लेस मतलब क्या, प्लेस मतलब क्या होता है, नाटक, जो कि फेमस प्ले राइट्स ने करवाया था। तो ये उनके नाम और ये उसके प्ले का नाम, तो इसको आप याद रख सकते हो, हो सकता है अगर आ जाए तो इसको आप लिख सकते हो। क्लियर, समझ में आ रहा है तो ध्यान में रहेगा ये सब चीजें, सिंपल है। आगे बढ़ जाएं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाएंगे। और एक और चीज बता दूं यार, जितने भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट फ्लो चार्ट है उसका एक और वीडियो आपको हमारे टेलीग्राम या फिर कम्युनिटी सेक्शन में आपको देखने मिल जाएगा, तो जरूर से जाके उसको भी देख लेना। और जितने भी आपके टेक्स्ट बुक के पीछे एक्सरसाइज वाले जो कंसेप्ट चार्ट दिख रहे हैं वो सबको तो आप अच्छे तरीके से लर्न कर लो, इनमें से ही आएंगे, इसके अलावा और बाकी के बाहर के आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, तो अच्छे से प्रैक्टिस करके ले लेना, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे, और कुछ है क्या हमारे पास, ठीक है, और कुछ है, हाँ चलो, world natural heritage sites in India. देखो इंडिया में कौन कौन से वर्ल्ड हेरिटेज नेशनल साइट है उसको हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। तो क्या क्या है यहाँ पे, सबसे पहले देखो world natural heritage sites in India. India में बहुत सारे वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है जिसको इंक्लूड किया है। तो कौन कौन सी चीजें, दो चीज दिया हुआ है, एक तो वेस्टर्न घाट दिया हुआ है और एक तो यहाँ पे क्या दिया है, काजीरंगा नेशनल पार्क। तो ऐसे कई सारे नेशनल पार्क है, उसमें से एक आ जाता है सुंदरबन, आप जानते हो सुंदरबन, ठीक है, सुंदरबन जो कि वेस्ट बंगाल के आसपास आता है, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। सुंदरबन हो गया, सुंदरबन नेशनल पार्क हो गया। इसके अलावा एक आता है Manas national park, Manas national park, Manas national park हो गया। इसके अलावा, ठीक है, इस, इसके अलावा यहाँ पे आ, और कौन कौन सा है, ठीक है, और कौन कौन सा है यहाँ पे, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स हो गया, सुंदरबन हो गया, मानस नेशनल पार्क हो गया, फिर काजीरंगा नेशनल पार्क तो है ही, ठीक है। इसके अलावा और क्या क्या है, खजुराहो है, ठीक है ना, खजुराहो, खजुराहो, ठीक है। ये इंडिविजुअल बता रहा हूं, इनके बीच का कनेक्शन नहीं बता रहा हूं मैं, ठीक है, ये याद रखना। बच्चे लोग यहाँ पे बोलेंगे कि आप सर इनके उनके बीच का कनेक्शन बता रहा हूं, मैं कनेक्शन नहीं बता रहा हूं, मैं इंडिविजुअल बेसिस पे बता रहा हूं कि अगर आपको कोई पूछता है कि what is the world natural heritage sites in India, तो ये सब इंडिविजुअल है। वेस्टर्न घाट भी एक वर्ल्ड नेचुरल हेरिटेज साइट है, सुंदरबन भी एक वर्ल्ड हेरिटेज नेशनल साइट है, मानस नेशनल पार्क भी है, खजुराहो भी है, काजीरंगा नेशनल पार्क भी है। इसके अलावा एक अजंता केव्स आपने सुना होगा नाम, तो अजंता केव्स भी एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट से, ठीक है, वर्ल्ड नेचुरल हेरिटेज साइट से, नेचर से बनाया हुआ, ठीक है ना, मतलब नेचुरली है ये। तो ये सब चीजें जो है ये आप इंक्लूड कर सकते हो world natural heritage sites India में, इसको आप लर्न करके रख सकते हो, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया, चलो अब आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? हिस्टोरियन और नेम ऑफ the book, मतलब कौन सा हिस्टोरियन ने कौन सी किताब लिखी थी यहाँ पे उसके बारे में हम लोग को पूछा। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, चांसेस है आने के, इसको अच्छे से देख लेना। तो James Mill history of British India लिखा था उन्होंने। जेम्स मिल ने क्या लिखा था? History of British India. फिर जेम्स ग्रांट डफ, तो जेम्स ग्रांट जो डफ थे उन्होंने क्या लिखा था? हिस्ट्री ऑफ मराठास, ठीक है, और हिस्ट्री ऑफ मराठास, ठीक है, ये याद रख लेना, हिस्ट्री ऑफ मराठास किसने लिखा था? जेम्स ग्रांट डफ ने लिखा था। फिर द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये जो बुक है वो किसने लिखा था? द हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये जो बुक लिखा गया था ये माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन, ये याद रखना नाम, माउंट स्टुअर्ट, ठीक है, स्पेलिंग गलत है स्टुअर्ट की, Stuart, Mount Stuart Elphinstone, Elphinstone नाम याद रख लो बस, एल्फिंस्टन। तो एल्फिंस्टन ने हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये जो बुक है वो लिखी थी, ये कौन था? हिस्टोरियन था। फिर एस ए डांगे, तो एस ए डांगे ने कौन सी बुक लिखी थी? तो एस ए डांगे ने लिखी थी प्रिमिटिव कम्युनिज्म टू स्लेवरी, ठीक है, primitive communism, primitive communism to slavery, correct है, ध्यान में रहेगा ये सब चीजें, कौन से हिस्टोरियन ने कौन सी बुक लिखी थी। और एक लास्ट है हू वर द शूद्रास, कभी भी शूद्रास का जिक्र आ गया यहाँ पे तो इसमें या तो सुबाल्टन हिस्ट्री आ जाएगा, लेकिन सुबाल्टन हिस्ट्री वाज ए फंडा, मतलब पूरा का पूरा उसमें आपका शूद्रस के बारे में जिक्र है, मतलब, और लेकिन इनको जो लिखा गया था हिस्टोरियन थे वो कौन थे? वो डॉक्टर हमारे बी आर अंबेडकर, ठीक है, जो हमारे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर थे ना, वो आ जाएंगे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है, ये नाम याद रख लेना, बहुत योगदान दिया इन्होंने, ठीक है। तो अंबेडकर साहिब जो थे वो बुक लिखा था उन्होंने कौन सा? Who were the Shudras, ठीक है, याद रहेगा ये सब चीजें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन और उसके बुक के नाम जो उन्होंने लिखे थे, ठीक है, तो इसको भी स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। चलो फटाफट से जाएंगे हम लोग एक आखिरी में, ठीक है, देखते हैं और कुछ है क्या हमारे पास, ठीक है। तो चलो एक आखिरी है हमारे पास, इसको चेकआउट कर लेते हैं। क्या बोल रहा है? संत हु पॉपुलराइज भजन, मतलब कौन कौन से ऐसे संत थे जिन्होंने भजन को बहुत पॉपुलर बनाया अलग अलग स्टेट में। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करूं गुजरात, ठीक है, फिर यहाँ पे है गुजरात के बाद नॉर्थ इंडिया, फिर कर्नाटका, महाराष्ट्र, तो अलग अलग स्टेट के हिसाब से लिखा है। तो नॉर्थ इंडिया में सबसे पहले मैं बात करूंगा, तो नॉर्थ इंडिया में जो पोएट थे या फिर संत बोल लो आप, तो वो कौन थे? तुलसीदास थे, ठीक है। तुलसीदास ने काफी फेमस किया था, तुलसीदास, कबीरदास, ये सब नाम आपने बहुत ज्यादा फेमस तौर पे सुना होगा, ठीक है ना। ये हो गया सूरदास, ठीक है ना, सूरदास, ये याद रखना नाम। इसके अलावा फिर गुजरात की अगर मैं बात करूं तो गुजरात में कौन थे? मीराबाई, ठीक है, गुजरात में मीराबाई, ठीक है, याद रखना मीराबाई। इसके अलावा महाराष्ट्र में कौन थे? संत नामदेव थे। संत नामदेव महाराष्ट्र के काफी ज्यादा फेमस, जिन्होंने भजन को फेमस करने की बहुत अच्छी तरीके से हेल्प की है। और लास्ट है कर्नाटका, तो कर्नाटका के कौन थे? ठीक है ना, बासावना, ठीक है ना, बासावना, ये नाम कुछ याद रख लेना, हो सकता है अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो आप इसको अच्छी तरीके से कर सकते हो, ठीक है। क्लियर हो गया तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये चीज आपको बहुत इजी तरीके से समझ में आ गया होगा और सिंपल ही था। तो जितना भी हो सके मैंने कुछ लाने की कोशिश की है, बाकी जितने भी वीडियोस पहले भी हमने दे दिए आप लोग को, चाहे वो टेलीग्राम पे, चाहे कम्युनिटी पे, चाहे हमने वीडियो सेक्शन में, हर चीज आप अच्छे से प्रिपेयर कर लो और अपने एंड से याद करो question answer, short notes, give reason, brief question, detail वाले, कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन, सभी को लर्न करो, क्योंकि जितना याद करोगे उतना एग्जाम में लिख पाओगे, ठीक है। तो ज्यादा टेंशन मत लेना यार, हिस्ट्री है, हो जाएगा अच्छी तरीके से, ठीक है। चलो इसी के साथ ये वीडियो को मैं क्या करता हूं, एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर पहली बार आए हो हमारे चैनल पे तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.